कलश मंगल सूचक्यों वरुन और अगनी को साक्षी देवता माना जाता है वरुन का प्रतीक है कुम्भ अर्थाद कलश शास्त्रों में कलश दर्शन को देव दर्शन के समकक्ष माना गया है कलश के मुख में शिविश्नु विराजमान है कंठ में रुद्र का वास है, मूल में ब्रम्हा, मध्य में मात्रे गण स्थापित है, कोख में प्रिथ्वी के साथों समुद्रों का जल स्थित है, कुम्भ को देखते ही समुद्र मन्थन की कथा का स्मरन होता है मोहिनी अवदार के हाथों देव असुरूं के बीच अम्रित बातनी की कथा स्मरन होती है, रिक, यजू, साम और अथर्ववेद अपने अंग उपांगों के साथ कलश में विराजते हैं देव दानवों के संघर्श रूप समुद्र मन्थन के समय महसागर के बीच से कलश को निकाला गया था, जिसकी स्थापना ब्रह्मा जी ने की थी इसी कारणवश कलश मंगल सुचत माना चाता है